चलिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं विडो रीमैरिज पे, ठीक है। देखिए यहाँ ध्यान रखिएगा कि सती सिस्टम किसने एंड किया, लॉर्ड विलियम बेंटिक, ध्यान से याद रख लीजिएगा, ये क्वेश्चन मैं एम सी क्यूज में आप लोगों को कराऊंगी, ठीक है। फिर आया विडो रीमैरिज। विडो मतलब क्या होती थी बेटा, जिसके हस्बैंड की डेथ हो जाती थी, ठीक है। अगर कोई विडो बच भी जाती थी तो उसे रीमैरिज करने का मतलब दोबारा शादी करने का कोई भी राइट नहीं था, ठीक है। इस पर भी एक एक्ट आया, that is nine eighteen fifty six में एक्ट आया बाय लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। उसकी वजह से विडो रीमैरिज एक्ट आया कि विडो भी रीमैरिज मतलब दोबारा शादी कर सकती है। और इसमें जो इंडियन सपोर्टर थे वो ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे। ये वो मिडिल क्लास इंडियंस थे जो काफी ज्यादा इंग्लिश एजुकेशन को सपोर्ट कर रहे थे और इंग्लिश एजुकेशन से पढ़कर ये लोग थोड़े से लॉजिकल हो चुके थे, ये कॉन्सेप्ट समझने लग गए थे, ठीक है। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने खुद एक विडो से ही शादी की थी to support the widow remarriage, ठीक है। ओके, समझ आ गया, it's important, ठीक है। तो उसके बाद इससे क्या हुआ कि इंडियंस के मन में गुस्सा बैठ गया कि एक तो ये हमारे कल्चर्स के अंदर घुस रहे हैं, ठीक है, और ये हमारे कल्चर को क्या कर रहे हैं, एडिट कर रहे हैं, हमारे रिलीजन को एडिट करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब उनको जबरदस्ती क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट आए बेटा रिलीजन्स। हाँ जी बेटा, हाँ उनको था आयुष, अगर पति मर जाता था तो वो तो दो तो उनके तो ऑलरेडी बीवियां होती थी इतनी सारी, ठीक है, उनको कोई इशू नहीं था। नेक्स्ट is religious cause, ठीक है। रिलीजियस कॉजेज में क्या था बेटा, रिलीजियस मतलब आपका रिलीजन समझते हो सब, जो हमारे इंडिया में रिलीजन्स हैं, हिंदू मुस्लिम ये जब है, ठीक है। इनमें क्या था बेटा कि general service religious enlistment act, ठीक है, जो ब्रिटिशर्स थे, ठीक है, उन्होंने क्या किया हुआ था, रूल बनाए हुए थे। वो क्या चाहते थे, इन शॉर्ट वो ये चाहते थे कि सारे के सारे रिलीजन कन्वर्ट हो जाएं इनटू क्रिश्चियंस, ठीक है। हर एक मुस्लिम, हर एक सिख और हर एक जो है Hindu, they will convert into Christians, वो ये चाहते थे। तो उसके लिए वो इस तरीके की हरकतें करते थे, ठीक है। जैसे सबसे पहला वो था कि वो हिंदूज जो है, हिंदूज के लिए टीका जो होता है, सिर पे हम टीका लगाते हैं, सुबह पूजा के बाद लगाते हैं, एवरीवन, आप में से तो शायद सारे ही हिंदू हैं, आप लोग सब जानते होंगे, ठीक है। तो हम लोग टीका लगाते हैं, वो अलाउड नहीं था अगर आप ब्रिटिश गवर्नमेंट में सर्विस करते हैं। सिख्स को टर्बन, टर्बन मतलब पगड़ी, मुस्लिम को बीयर्ड मतलब दाढ़ी। हाँ जी बोलो ओजस, क्या बोलना है बेटा?
मैम यहाँ पे सिख को ट- सिख ने टर्बन पहननी है जिसका मतलब है पगड़ी।
हाँ
मुस्लिम ने दाढ़ी बीयर्ड रखनी है, दाढ़ी है। मैम और हिंदू का टीका लिखा है, मैम उसका इंग्लिश में इंग्लिश में क्या बोलते हैं चंदन या टीके को?
टीका ही बोल सकते हैं आप इसको, ठीक है, डॉट बोल दीजिए, कुछ भी बोल दीजिए, इतना ज्यादा वो मत सोचिए, ठीक है, समझ आई फिलहाल आप टीका ही।
तो ये आपको समझ आ गया, बियर्ड मतलब दाढ़ी, ठीक है। और क्या कहते हैं, और अगर आप if you want to join the military, कौन सी मिलिट्री बेटा? British military, then you must keep aside your religion, मतलब आप अपने रिलीजन को फॉलो नहीं कर सकते, सिर्फ आप अपने क्रिश्चियन हो तो आप अपने रिलीजन को जो है क्या कहते हैं फॉलो कर सकते हो और अपने क्रिश्चियन जो है रिलीजन को आराम से वो परेशान नहीं कर सकते। टीका बेटा जो सिर पे हम लोग फोरहेड पे लगाते हैं, ठीक है, ठीक है, पूजा करके लगाते हैं ना। मेहुल, आयुष, ओजस, हाँ जी बेटा बोलो।
मैम जब हम किसी स्कूल का पेपर देने जाते हैं, जैसे Sainik School हो गया, मिलिट्री स्कूल हो गया, ma'am S C S T और O B C N C L category में मैम रिजर्वेशन क्यों है?
हम्म बेटा वो हम सो आपको सिविक्स में करवाएंगे, ठीक है, क्यों रिजर्वेशन है वो सब चीजें बताऊंगी, ठीक है। अभी हम लोग अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट कर ले, पहले हम आजाद तो करवा लें देश को, फिर एस सी एस टी के पास पहुंचेंगे। अभी हम देश को आजाद करवा रहे हैं, अभी हम फंसे पड़े हैं आयुष अठारह सौ सत्तावन की स्टोरी में, फिर जब हम वहां से बाहर निकल के आएंगे तब हम लोग धीरे धीरे चीजों को कर लेंगे, ठीक है। आप टेंशन ना लो, आपको सारी चीजें पता चल जाएंगी। Okay Dipesh, good. My grandfather's father, okay okay, हाँ जी बेटा, ब्रिटिश आर्मी में ही होंगे ना ऑब्वियसली, हाँ जी, तिलक कह सकते हैं, तिलक इस टीका बिल्कुल आ रहा है, वही कह रही हूँ, ठीक है। चलिए अब आता है इकोनॉमिक कॉजेस। इकोनॉमिक कॉजेस मतलब जो फाइनेंस से रिलेटेड है, पैसे से रिलेटेड है, ठीक है। देखो आज ले लो या उस टाइम की बात ले लो या कभी और की बात ले लो, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है पृथ्वी। हाँ जी पृथ्वी, सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए क्या है बताइए पृथ्वी?
Yeah, ma'am. Ma'am, can you repeat?
Important है सबसे। हाँ
Yes, ma'am. Ma'am, your voice is not coming.
Okay, मैं आपसे पूछ रही हूँ आज के टाइम में या कभी भी हम किसी चीज के बारे में बात करते हैं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपकी लाइफ में क्या होता है? एवरीवन, कोई भी बता दो एक बच्चे। चलिए मैं बताती हूँ, that is money, finance, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल ऋषभ आप बताओ, ठीक है। तो मनी is very important, ठीक है। अगर आप
Family members.
क्या बच्चे, if you are, देखो बेटा, हाँ जी प्रतीक बोलो बच्चे,
मैम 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 मैं बताऊं?
हाँ जी बोलो।
मैम एक बार क्वेश्चन दोबारा रिपीट करना, मैम भूल गया
क्वेश्चन ये था कि आपके लिए इम्पोर्टेंट क्या है सबसे ज्यादा?
मैम उस चीज को मैम ध्यान से सुनना।
अच्छा ठीक है, मनी की बात हो रही थी बेटा, मनी। हाँ ऋषभ देखो इमोशनल मत होइए थोड़ी देर के लिए, है ना। जस्ट एक प्रैक्टिकल बात यह है कि we need money, ठीक है, we are here. अगर मैं आपसे ये बोल दूं कि आपको सब कुछ फ्री है, बात सुनिए, आपको मैं थोड़ी देर के लिए बोल देती हूँ कि everything is free for you, ठीक है, तो क्या आप लोग पढ़ाई करोगे? आपको मैं बोलूं कि जिंदगी भर आपको सब कुछ फ्री मिलेगा, आपके पास खाने को मिलेगा, पीने को मिलेगा, रहने के लिए मिलेगा, तो पढ़ाई करोगे आप लोग? स्टेबिलिटी के लिए कर रहे हैं ना आदित्य हम लोग, है ना माधव चौधरी, लक्षित, ठीक है, we want stability, ठीक है ओम, इसी वजह से we are here to study, we are here to earn, ठीक है। तो जिसके पास पैसा नहीं है, जिसके पास अगर पैसा नहीं है तो खाने के लिए नहीं है, ठीक है, मतलब हमारे पास मेन चीज क्या है, स्टेबिलिटी चाहिए, और स्टेबिलिटी किससे आती है बेटा, आपकी मनी से, ठीक है। तो इकोनॉमिक कॉजेस मतलब क्या था बेटा, ड्यूरिंग the Britishers taxation बहुत था, heavy taxation. What do you mean by tax? Tax समझते हो सब? कितने बच्चों को पता है टैक्स के बारे में? Please raise your hand, please raise your hand जिन बच्चों को टैक्स के बारे में पता है, नहीं तो मैं समझा देती हूँ। चलिए तो आप माधव बताओ मुझे, what is tax?
Uh, um, tax is a uh, um, tax is the money uh, that we have to give to the government for the development of our society.
आवाज नहीं आ रही है माधव। हाँ हाँ ठीक है, ओके समझ आया, ठीक है। Tax is a money that give we give to the government for the development, ठीक है। जैसे मैं आपको इसका एग्जांपल बताती हूँ कि अगर हमारे घर में कोई चीज खराब होती है, ठीक है ना दीपेश, हमारे घर में सपोज फॉर एग्जांपल हमारा जो है फैन खराब हो गया, थोड़ी देर के लिए मैं बताती हूँ, फैन खराब हो गया, ठीक है, तो आप क्या करते हो, मार्केट जाते हो, फैन सही करवाते हो, नया फैन लाते हो, तो ये मेरे एक्सपेंसेस है ना, ठीक है। और आपके गली में आप जहाँ रह रहे हो, सोसाइटी में कोई चीज खराब होती है तो ऑब्वियसली सी बात है, आप कौन खराब, उसे कौन सही करवाएगा बेटा? आप भी नहीं करवाओगे, आपका पड़ोसी भी नहीं कराएगा, हम क्यों करवाए, ठीक है। कौन करवाता है? गवर्नमेंट करवाती है, ठीक है। और वो गवर्नमेंट इसके क्या लेती है बेटा, गवर्नमेंट उसके क्या लेती है, टैक्स लेती है उसके, ठीक है, हमसे टैक्स लेती है, ठीक है। तो ये टैक्स वाला सिस्टम जो है वो शुरू से ही है, हर सिस्टम, ये मुगल टाइम से सब जगह से सब जगह से रेवेन्यू जो होता था वो हर कोई गवर्नमेंट, हर कोई पर्सन जो है वो development as a development fees जो है वो लोगों पर चार्ज करा जाता है, ठीक है। बट इकोनॉमिक कॉजेस में यहाँ पर क्या था कि जो ब्रिटिशर्स थे ये वेरी हाई टैक्स, मतलब ये बहुत ज्यादा टैक्स लगाते थे, ठीक है। ये क्या करते थे कि लोगों के पास कुछ है या नहीं पर टैक्स देना जरूरी होता था, अगर वो टैक्स नहीं देते थे तो उन लोगों को वो मारते थे, ठीक है, उन्हें परेशान करते थे और जबरदस्ती जो है वो टैक्स को फोर्सफुली जो है वो टैक्स कलेक्ट करते थे, ठीक है। तो इस वजह से लोगों को अच्छे लगेंगे ये लोग कि बुरे लगेंगे? ब्रिटिशर्स बहुत बुरे थे, ठीक है, क्योंकि ये पुअर को पुअर ही रहने दे रहे थे। तो यहाँ पे जो पुअर या पीजेंट्स जो थे, ठीक है, उनके लिए ब्रिटिशर्स were very very क्या कहते हैं क्रूअल, ठीक है, उनके लिए खराब थे, ठीक है। तो उन्होंने तीन सिस्टम बनाए थे टैक्सेशन के लिए। फर्स्ट is जमींदारी सिस्टम, जिसे हम परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल कहते हैं। जमींदारी सिस्टम को इन्होंने बंगाल में लाया। किसने स्टार्ट किया बेटा? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, और रिकमेंड किया जॉन शॉरे ने, ठीक है, समझ आई? Who recommend this? John Shorey, ठीक है। उसके बाद
पूरा वीडियो देखने के लिए और लेटेस्ट एग्जाम अपडेट्स जानने के लिए डाउनलोड करें Career defence school का एंड्रॉयड ऐप।